दिग्रस तहसील में सोयाबीन की फसलें येलो मोजक नामक रोग की चपेट में आने से फसलों का भारी नुकसान हो रहा है। किसान वर्ग पहले ही अतिवृष्टि की मार से बेजार है, तो दूसरी तरफ एक रुपए में फसल बीमा की योजना किसानों के जख्मों पर नमक रगड़ने का काम कर रही है। पेश दिग्रस संवाददाता जुबेर खान की यह खास रिपोर्ट।
दिग्रस तहसील में सोयाबीन की फसलें येलो मोज़ेक नामक रोग के चपेट में आने से किसानों पर आर्थिक नुकसान का साया मंडरा रहा है। अन्य गांवों और देहातों के साथ ही डोलंबावाड़ी के किसान इस रोग के प्रादुर्भाव से संकट में आ चुके हैं। डोलंबावाड़ी गांव के किसान प्रमोद जाधव ने परमिट पर महामंडल का फुले संगम नामक चार बैग बीज खरीदा था। गांव के ज्यादातर किसानों ने इसी बीज की खेतों में बुआई की थी। खास बात यह है कि अन्य फसलों की तुलना में मात्र सोयाबीन की फसल बड़े पैमाने में येलो मोज़ेक नामक रोग से प्रभावित हुई है।
अ, कृषी सहाय्यकांनी स- सांगितल्याप्रमाणे मी फवारण्या वगैरे केलेल्या आहे, पण त्याच्यापासून काही बी फायदा झालेला नाही आहे याचा. किती रा आव्हान काय, अ, आपला कोराजन काय, काही काही फवारलं, पण याची व- हे अ, काही मर थांबलेली नाही आहे.
व्हेरायटी कोणती होती भाऊ?
हा, हेराटी हे फुले संगम होती परमेटवरची. तर हे हेराटीचा काही रोग असा दुष्ट म्हणजे किती फवारण्या केल्या.
कृषि क्षेत्र के जानकारों के अनुसार अशुद्ध तथा प्रदूषित और मिलावटी बीजों से फसलों के तनों पर सफेद मक्खी की उत्पत्ति होती है और जिसके बाद यह रोग फसलों में तेजी से फैलता है। सोयाबीन की फसलों पर इस बार भी इस मक्खी ने अपनी धाक जमा कर रखी है। किसानों ने इस रोग को दूर भगाने के लिए कई बार छिड़काव किया, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ, जिस वजह से किसानों ने दोबारा बुआई की, लेकिन फसलों की स्थिति में कोई सुधार नहीं आया। इसके अलावा एक रुपए में फसल बीमा की योजना किसानों को किसी झांसे से कम नहीं लग रही, क्योंकि अब तक किसानों को इस योजना से एक रुपए का फायदा नहीं पहुंचा है। मालूम हो कि पहले सोयाबीन की फसलों पर घोंघा, जिसे स्थानीय भाषा में गोगल गाय कहते हैं, उस कीट का प्रादुर्भाव फसलों पर नजर आया था और बाद में येलो मोज़ेक नामक रोग फसलों को इस कदर फैला कि फसलें बर्बाद हो गई, जिस वजह से इसकी रोकथाम के लिए दवाइयों के छिड़काव में भी किसानों का काफ़ी आर्थिक नुकसान हुआ है। फसल बीमा कंपनी से इस बाबत शिकायत किए जाने के बाद कंपनी के बीमा प्रतिनिधि की ओर से किसानों की सोयाबीन की फसलों का नुकसान उनके मापदंडों पर खरा नहीं ठहरता, जिस वजह से किसानों को इसकी भरपाई नहीं दी जा सकती, इस आशय का जवाब मिल रहा है, जिस वजह से किसानों में रोष व्याप्त है। मालूम हो कि सरकार ने किसानों को आर्थिक नुकसान से बचाने के लिए एक रुपए में फसल बीमा की योजना लागू की थी, लेकिन इस योजना के फर्जी निकष के चलते किसानों की उम्मीदों पर पानी फिर गया है। गौरतलब है कि सोयाबीन की फसलें जमींदोज होने से किसान वर्ग में हताशा की स्थिति है। महंगे बीज के इस्तेमाल के बावजूद फसलें बर्बाद हो चुकी है। महंगी दवाई के छिड़काव से किसानों का बड़ा आर्थिक नुकसान हुआ है। किसानों में इस वक्त घोर निराशा है। किसानों की उम्मीदें अब सरकार और प्रशासन से ही बंधी है। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।